तो टूड़े वेरे स्टर्टिंग फस्रेयर ऐर्केर्यट स्धे वो atom कहलाता है, और atom किस तरह से discover हुआ, और atom के अंदर subatomic particles की discovery किस तरह से हुई, इस पूरे concept के बारे में आज चेप्टर 3 में discuss करेंगे, ठीक है, और chapter 3, it is the longest chapter of austral chemistry, ठीक है, and it is a completely theoretical chapter which contains 99% of the theories, and only 1% numerical, मतब नुमेरिकल लिहाज से ज्यादा कुछ चीज़े नहीं है, चेप्टर 1 और 2 में तो आपने numericals पढ़े हैं, लेकिं चेप्टर 3 और 4 के अंदर जाए numericals नहीं है, यह total description या concepts वाले एक chapter है, यह की story जिसको आप कहा सकते है, story type chapter, जिससे हम atom की story और atom की कहानी के बारे में discuss करेंगे, ठीक है, तो atom की कहानी कहां से शुरू होती है, तो यह काफ नहीं हजार साल पहले, Greek philosophers जहें, वह वह बहुत जादा कहलों के qualified थें, और उनहीं के बाते सारी मानी जाती थी, तो 2500 years ago, एक Greek philosopher थे, एक Greek philosopher थे, यूनानी philosophy थे, जिनका नाम था Democritus, Democritus, जो थे, उन्हों ने जो है, वह सबसे पहले एक concept पेश किया थे, एक Greek philosopher थे, यूनानी philosophy ने, कि दुनिया के तमाम चीजें, छोटे से छोटे पार्टिकल से मिल कर रहे बनी हैं, जिसको उसने पकारा Atomos, जिसको उसने Atomos कहा, Atomos खुद एक Greek word है, Atomos खुद एक Greek word है और Atomos के मतलब होते हैं, Indivisible, ना कबेले तक्सीम, कि दुनिया के तमाम चीजें, smallest particle Atomos से मिल कर बनी हैं, ठीक है, यह इसका concept था, और यह Atom कासा से पहला concept कह सकते हैं, इसलिए हम जो है वो Democritus को ही, जो है वो Science की दुनिया में Father of Atomic Theory कहते हैं, Father of Atomic Theory, मतलब Atomic Theory का बानी, Atomy नजरिये का बानी कहलाता है, Democritus, 2005 साल पहले की बात है, 2000 साल पुरानी बात है, यही Democritus ने जो Atomos को concept पेश किया, लेकिन इसके concept जो है, वो एक लंबे एक से तक Democritus को माना नहीं किया, वजह यह थी कि इसी दौर में एक और Greek philosopher था, जिसका नाम था, Aristotle, तो Aristotle जो था, जिस तक Does, यह तो तो नशने का ने एक लग concept पेश किया था, इसने जो concept किया था, वो पेता four basic element concept, ठीक है, उस ने कहा था, दुनिया के तमाम चीज़ें, चार basic elements से मिलकर है, अघ досक ए, आग हे, ठीक है, आग, हवा, पानी, और मिटी, ठीक है, आग हाव इंटी और पानी, तो यह चार चीज़ा से मिलकर जाएं दुनिया के तमाम चीज़ा बाकी बनी है ठीक है हेलो हाँ नहीं हो रहा गैस है अच्छा तो यहां से तो वहाँ पर कोई वाइस की क्लास नहीं हो रही है भी तो नहीं मैं मैं के नहीं को बेज जाता हूँ ठीक ओके सो एरिस्टूटल यह था वह फोर बीस्टीक एलिमेंट का कॉंसेप्ट उसने पेश किया था कि दुनिके तमाम चीज़ा आग हवा पानी और मिटी से मिलकर बनी है लेकिन तो के आप लोगों ने इसके कॉंसेप्ट को जादा पसंद किया विकास जहां वह जादे एक बड़ा फिलोस्फ़र था ग्रीक फिलोस्फ़र था तो डेमोक्रेटस के सरह कॉंसेप्ट कहीं छुपके रहे गी और लंबे अर्सेते लोगों ने आगा मिटी और पानी के कॉंसेप्ट को जाए वह तस्लीम करके रखा यहां तक कि काफी साल गुजरने के बाद मतब इसके आजारों साल गुजरने के बाद साना अटारा सो में अग्विश्ट के मिस्ट आते हैं जिनका नाम था जॉन डल्टन और जॉन डल्टन ने जो नदरिया पेश किया तो यह इन्होंने जहां फिर से पेश्ट कि आइटम उसके नदरिया के तमाम चीज़ें इसमॉलेस पांडिक इसको एटम का नाम दिया और इस तरह से एटीन हे और उन्हेंने जो बात बताएं खींड से ऊहां 128 मोडल हता चेंज हो गया और एक न्या मॉडल आया और वो निया मॉड़ल जो पेश किया तो वो एक British हिया वो पी English ही फिदेशिस स्थे ठीक है उन्होंने पेश किया था और उनका नाम था तो जेजे थॉंसन ने एक और नहा कॉंस्सरट उनने पेश किया और वू है वह स्था के इंदर फॉर्दर पार्डिकल्स है तो उन्होंने बोला था कि और ढ़र पॉजटरीव नेगिटिव चार्ड इस तरह से विख्रें में यह कॉंसेट जो था एंटम का इसको हम लोग कहते हैं Plum Pudding Model यह एटम का Plum Pudding Model यह जे जे तॉम्सन ने पेश किया अच्छास और 1900 में जैसे तर्बूस के अंदर Watermelon के अंदर तर्बूस के बीच हर तरफ बिख रहे होते हैं बिल्कुल ऐसी एटम के अंदर अलेक्टॉन प्रोटॉन हर तरफ बिख रहे हैं तो यह जो कॉंसेट पेश हुआ है इसके बीच में इन बीट्मीन दीस तिंग दो अलग-अलग ऊज़े तो आज हमें topic समझना है कि इस सब्राइक पार्टिक partially यह स्मॉइर स समार्ट होता है वो जो समय कहा जाता है कि एक 166 के और एसकरीव 30 कुरूल समय सकते थेखिए आव एक एंटम है उसके इंदर किस तरह से सब टोमिक पार्टेद्ट को डिसकवर किया गिया थे इसके बारे में अब करने वाले हैं आप पहला जो हमारा सबसे पहले जो हुआ हुआ है वह हुआ है ऐलेक्टरण डिसकवर वह और ऑदर डिस्कवरी हुए इसकी प्रोटॉन की और नम दे सकते हैं इसको discovery of electron भी कहा जा सकता है इसे को हम discovery of cathode race भी कह सकते है चो cathode race और electron की दुनों एक यह चीज़ों को कहते है ठीक है और यह किस तरह से किया गिया था किस apparatus के थूप by discharge tube discharge tube के थूप के थूप को किया गिया था ठीक है में मौझूद एक inventor जिसका नाम था Hendritch Gissler Hendritch Gissler अच्छे यह Hendritch Gissler ने क्या किया था इसने invent किया था इसने इजाद किया था किस चिसको भई discharge tube को वो discharge tube जिसकी मदश से जो है वो electron को discover किया गिया ठीक है वो Hendritch Gissler का का गाम था सेकंड उसके अब जो सेंटेस उनका नाम बेदा डबलु क्रूग उनका नाम था डबलु क्रूग और ये जो डबलु क्रूग थे इन्नोंने क्या किया था उन्होंने डिसकबर किया था cathode race को he discovered cathode race negative race जो होती है ये इन की discovery थी के तोडमशन नहीं क्वलास न अप पड़ते हैं ने uh फड़ाइइ चो भुड्रियूज झिन का न मी क्या ने तो फॉपर्टियूदा इस आप वो properties इन सहाब ने बैताई थी उसके बाद चौते साइंटिस्ट हैं जिनका नाम आप याद रखेंगे स्टोनी और स्टोनी ने क्या कहता है स्टोनी ने नाम रखा था एलेक्ट्रॉन का एलेक्ट्रॉन को एक जमाने तक कैथोड रेस बोला जाता था और उस कैथोड रे को एलेक्ट्रॉन का नाम देने वाले जो साइंटिस्ट थें उसका नाम था है स्टोनी तो इचार अलग-अलग साइंटिस्ट के अपने वक्तों में कांट्रॉबिशन है शिफ एक सबटोमिक पारडिकल एलेक्ट्रॉन की तो आज हम डिसकस करेंगे डिटेल में कि क्या होती है और उसको अंदर किस तरह से लेक्ट्रॉन को डिस्कवर किया गया ठीक है तो नाइक क्लास में आपने इसको पढ़ा होगा लेकिन आज हम इसको डिटेल में डिसकस करने वाले हैं से लिसी लाइक आा डिसचार्टी एक ग्लास टूब होता है कि दो मेटल प्लेटज लगे वो ने तूस के इक में ठीख है और वाइर के तरुटर यह रेक्षद से जोड़ देतां मैं कर एक है टो यह इस ट्राइब के पास्य ट्रॉट कर ट्रास ट्रास कर यहां है तो यह आपके में पर लिख तो इसी था पर लिखता है ट्रास पेरंट ग्लाश स्टूब ठीक है? इसके यार पाण देखा जा सकता है और इसके साथ ये दो यहाँ पर जो हैना plates लगे में, metal के plates लगे में और इसको battery के साथ जोड़ दिया गिया cell के साथ अब cell में इस तरह से दो lines बनी होती है एक छोटी line और एक बड़ी line होती है जो छुटी लाइन होती, that is actually the positive end, और जो बड़ी लाइन होती, that is the negative end, ठीक है, negative से मेशा negative जाकर जोड़ता है, positive से मेशा positive जाकर जोड़ता है, ठीक है, तो यह हमारे पास यह वाला जो electrode है, अच्छ, इसको electrodes कहते हैं, तो यह हमारे पास होता है positive electrode, यह हमारे पास है positive electrode, और positive electrode क हम लोग क्या कहते हैं हम लोग उसको कहते हैं एनोड ठीक है और यह वाला चुकर नेगेटिव ट्रमिनल से जुड़ा है जाकर बैटरी के तो इसको हम लोग क्या कहते हैं इस इस दा नेगेटिव एलेक्ट्रोड पहली बात तो यह नेगेटिव एलेक्ट्रोड है और उसी और है ड्रेजा मेंने टिक को भर से अंदर हो सकती है अच्छा जैसे कि मिसाल के तौर पर चल्ड़ बालब भी लगा देतें ताकि जब करन पास हो तो मैं अंदाज होके बिकरेंट पास हो रहा है तो यहां पर अब लगा दिया और अगर मैं इसको इस तरह से जो है वो अच्छा इसके नेर कोई भी गैस मौझूद है ना ठीक है अगर अब यहां से अगर मैं इसको जोड़ दूँ तो क्या अब करेंट पास हो जाएगा और क्या अब यह बड़ जल जाएगा नहीं जलेगा अभी भी क्यों बिकस यहां पर पर बीच में गैस है यहां से करेंट अगर निकल कर आगे जाता भी है तो इधर पर फस जाए गा बीच में में अगर जाती है से क्र 1977 अब करेंपास होता था धूनिया में एक इंसान भी मचा नहीं रहता अभी सब के सब वह तो अलभा करा में हवा जकन पास नहीं करते हैं लड़ालाशलाब चाल को सांइस पीछड़ा नहीं पास नहीं से करेंट पासम जालाब यह तो जो बहँس Gases Insulator होते हैं, लेकिन Current Pass करने के लिए , अगर हम इस Gases को अगर हम conductor बनाना चाहें , तो यह Gas Conductor बन सकता है, दो Condition चाहिए होगा। इसके लिए हमें, दो Condition पर Gases के जाए वह Conductor हो जाती है, और करन को कंड़क्ट करना शुरू कर देती है सबसे पहली कंडिशन कि हाई वोल्टेज वोल्टेज बहुत हाई तुम दे दो और दूसरी चीज लो प्रेशर प्रेशर बहुत जादा लो कर दो दोनों सुर्थों में ठीक है अब लेट्स ऐसा कैसे होता है कि आपने कभी देखा होगे कि बारिशों वगारे के मौसम में जब बादल आप इसमें टकराते हैं तो क्या बिजली कड़कती है और बिजली जहें वो आख करभी कबार जहें वो जमीन पर भी आकर गिर जाती है अब जंगलात में आकर गिर जाती है घरों पर आकर गिर जाती है ठीक है जाने भी जाय हो जाती है जानी ओ माले लुकसान हो जाता है तो वो बिजली किस तरह से जमीन पे आई हवा से कंड़क्ट करते होए चुकि यह दोनों रिजन सेटिस्फाई हो रहे थे चुकि बादल बहुत उचे होते हैं और उचाई पर हवा का प्रेशर बहुत कम होता है एयर प्रेशर बहुत डाउन होता है और दूसरी चीज़ कि जब दो बादल आपस में टकराते हैं तो millions of volts of electricity खारिज होती है जो बिजली कलकती है ना सुना होगा आपने millions of volts की बिजली होती है वो जो कलकती है तो high voltage और low pressure के वेश से क्या होता है वो gases जो है वो conductor बन जाती है और अखिरकार वो हवा को conductor तरते वज़े जमीन पर आकर बिजली किर जाती है जो अपने कलकते कभी बारिशों में बिजली देखी है देखा है ना सबने तो ये दो condition जो है वो क्या करते है गैस को conductor बना देते हैं वही दो condition हम discharge टूक के अंदर maintain करते हैं ठीक है पहले बात हो high voltage देंगे high voltage मुराद की तिक्रेबन 10,000 volt तक का current हम इसे pass करेंगे ठीक है और दुसरी चीज़ क्या करना पढ़ेगा वही हमें low pressure, pressure reduce करना पढ़ेगा pressure को low करने के लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे इधर से यहाँ से हम थोड़ा सी जगह चोड़ेंगे और इधर से हम बरा देंगे एक चीज़ वो क्या है vacuum pump two vacuum pump यहाँ से एक pipe निकाल देंगे vacuum pump के साथ जोड़ देंगे और vacuum pump क्या करता है vacuum pump करता है pressure को reduce ठीक है तो it reduces pressure यह gases का pressure अंदर जाए वो कम करता है तो क्या होता है कि pressure को reduce करेंगे और high voltage देंगे तो आप क्या होगा अब इसमें से gases conductor बन जाएंगे अब gases क्यों conductor बन जाएंगे चुक्के बहुत high voltage देने पर अब hydrogen के atom को पहले मैंने नाम लिखा वा था अब मैं hydrogen के atom draw कर देता हूँ लेट से मिसाल के तौर पर तीन hydrogen draw करता हूँ यह एक hydrogen atom का एक hydrogen और यह आपके पास दूसरा hydrogen और यह आपके पास तीसरा hydrogen hydrogen ऐसी होता है ना बई एक proton होता है और एक electron होता है जब high voltage current पास करते हैं तो यह gases क्या हो जाती है और ionization किसे कहते है loss of electron जब atom electron को loss कर दे तो इसको कहते है ionization तो electron जो है क्या होता है अपने shell से बाहर निकल जाते है सारे electron यह electron भी यह electron भी और यह electron भी negative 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 electron सब बाहर निकल जाते है और proton अलग रह जाते है और क्या होता है उसके बाद यह negative जब electron जब atom से बाहर निकलते है तो किदर पर भागना शुरू करते है वो भई वो चोगा opposite charges में traction होती है ना plus से minus से किस तरह हो प्लस की तरह भागना शुरू करते है सारे negative electron positive की तरह जाना शुरू करते है ठीक है move करना शुरू करते है और हमने यहाँ पर क्या क्या होता है अच्छा यह तो invisible होती है यह तो race जो भी आ रही है ना यह invisible race होती है अब जो है वो डबलो कुरूक साहब ने क्या किया था कि उन्होंने यहाँ पर back side पे back side पे यहाँ पर उन्होंने एक chemical लगा दिया था उस chemical के मैं आपको बदा देता हूँ ZNS, zinc sulfide इसको हम लोग zinc sulfide लिखते हैं और zinc sulfide क्या चीज़ होती है photosensitive chemical है यह इसको हम लोग यह हमारे पास है photosensitive chemical और photosensitive chemical किसे कहते हैं कि जब भी जाकर इस पर core भी race आकर टकराएंगी तो यह glow करना शुरू कर देगा चमकना शुरू कर देगा यही photosensitive chemical energy saver और tube light के अंदर डलाव होता है कभी अगर आप energy saver को तोड़े और tube light को तोड़े तो उसके शीशे पर एक वाइट वेट कलरे का powder चिपकावा दिखाए देगा वाइट जो powder चिपका होता है वो zinc sulfide होता है उसमें जब भी Cooperrche टकर आती है तो क्या होता है वो उसको glow करना शुरू कर देता है चमकना शुरू हो जाता है पुरा वो वही होता है zinc sulfide तो जब यह जब यह जाकर यहांपर आगे जाकर zinc sulfide पर जाकर टकर टकर आती है तो क्या होता है बैक साइट पे गुलो एक चमक आने शुरू हो जाती है बास संगे आ रही है तो W कुरूक्स ने क्या किया एक डिस्चाज च्यूब लिया उसके अंदर उसने कोई भी गैस भर दी कोई भी गैस भर दी और जब उसने हाई वुल्टेज करंट पास किया प्रेश को रिडियूस करके तो उसको देखा उसने के कुछ ऐसी रेज हैं जो कैथोर्ट से एनोड की तरफ जा रही है और उस रेज को उन्होंने नाम क्या दिया जो कैथोर्ट से एनोड की तरफ जा रही है तो इस रोस को उसने का cathode rays और वही cathode rays उसने observe कैसे किया कि anode के back side पे glow हो गया मतलब कोई ऐसी ray है जो cathode से anode की तरफ जा रही है तब ये anode के back side पे zinc sulfide की coating से टकरा कर वो glow कर रही है चमा कर रही है तो उसने वो चमत दे कर बता है कि atom के इंदर जरूर ऐसा कोई ना कोई particle मौझूद है जिसका negative charge है जो negative charge केरी करता है तो उसने वो समझा कि ये कोई rays है तो डबलू कुरूक ने इसको नाम दिया कि they are actually the cathode rays जो atom के अंदर से निकलती है तो ये इस तरह से discovery होई discharge tube cathode rays की और पता लगा है कि आखिर कर आटम के अंदर को negatively charged particle भी मौझूद है जाते बासन में रही हां तक क्या चीज़ है ठीक है लास्ट नेक्स भी आर गूंट डिसकास अबाट दा प्रॉपरटीज ऑफ कैथोर्टरेस ये अलग से कोशन पेवरे मनता है कि राइट डाउन अर बड़े एक जीनियस पर साले टीजन को कहते है सार जीचे थॉम्सन को और ही इस वन अफ देटेस्ट इचर अफ देड़ वर्ल्ड यूज़ आटेचर एश्वेल अंद तो तेरा सुरेंट्स को उनके मिला तेरा अलग अलग सालों में ठीक है तो जीचे थॉम्सन ने प्रॉपरटीज बताएं ते कहते हो ट्रिस कि दे आर दा मोस् जीनियस परसंस जिनको हम चैप्टर 3 हम डिसकूस करते हैं तो अब इस लिहाज से आठ प्रॉपरटीज हम यहाँ पर डिसकूस करेंगे जो है वो कैथोड रेस की तो सिंपल सिंपल है और कुल प्रॉपरटीज है उनके एक्सपरिमेंट्स भी है दोनों जी तेरी टेल में बताऊँगा सीधे रास्ते में टेल हैं क्याthode रेस जैसे कि लाइट टेल करतीए प्रॉपर प्रॉपरटे इस वज़ेसे वह शाप शेडोव और अबजेट का कैसे पता लगता है कोई बी जो लेकारे quiénrust में अब 492機 सिब्ले बींगारे लेकिन कöyle आपको रॉंड लाइन बनते भी दिखाएं देती है रेसly स्थीधी आरे हो जी्ग्-जाध कैरी या शिपैरल पाथ में आ रही नहीं तो हमैं कैसे पता है कि यह स्टेट या में ट्राइवल कर रही है नो दिखती नहीं है यह रोषणी हर तरफ दिख रही है बिल्कुल वैसे ही है. जैसे मेरे हाथ है. इसको हम कहते है, sharp shadow. शारप shadow उस सुरत मेदसे हैं अगर अर्गुलर आती है, आले-सी आती है, तो बिल्कुल मैरे हाथ जैसे shadow पीछे नी बनता. थोड़ा आला-कुलरствен shadow बन जाता है, irregular Happy नीा तुम कि All-In-D तब आप कैथोड में आप आप इसके बीच में हाथ रख दो तो शेड़ों बनेगा ना इसकर बनेगा चैजों करके हर पॉंड को सब्सक्राइब second point these rays extend from cathode and move towards anode ये rays cathode से निकल रही है और anode के तरफ जा रही है सही है cathode से निकल रही है और anode के तरफ जा रही है तभी तो anode के back set पे glow हो रहा है इसलिए इसको cathode rays भी कहा जाता है second point तो ये कैसे पता लगा के cathode के तरफ जा रही है anode से निकल का negative charge that's why they are deflected towards positive plate in magnetic field index का negative charge होते हैं कैसे पता लगा कि जब इनको magnetic field के अंदर ये क्या करते हैं deflect होते है positive plate की जारे मिसाल की तोर पर अगर मैं यहाँ पर तो एक magnetic field apply कर दो let's say यहां पर देखें मैं बनाता हूँ यहां पर magnetic field मैं बना दे रहो हो लगा दिए हैं तो यह में लगा दी है यह यह मेंने लगा दी हैं पर आपर इक मेंगनेटकी का प्लस हो गए एक मेंगनेटक का माइनस हो गया युस्ट not रोश्णी जो होती है ना light ये रोश्णी तो कोई charge करें नहीं करती है लेकिन cathodrous के पास negative charge होता है तबी magnet के positive pole के तरफ क्या करती है औरियंट कर जाती है वहाँ पर deflect कर जाती है ठीक है तो यह हमारे पास जो है वो तीसरा point हो गया अब चौताया point cathodrous consist of material particle called electrons ये cathodrous light rays की तरह नहीं होता है जो massless particle होता है ये material particle पर मुझे मिल होता है material particle के मदद जिसका कोई नहीं मास होता है और उन material particle को कहा कहा जाता है electrons तो cathodrous जो निकल रहा है वो material particle की तरह में निकल रहे है और उनको इस्टोणी ने नहीं है बलके इनका कोई वजन है ये कोई particle पर मुझे मिले है ये चोटे चोटे particles है असल में और वही subatomic particles कौन से है electrons है तो चोटे सब particles पर मुझे मिले है अच्छा अब आप बोलेंगे सर कैसे पता लगा कि इसका वजन होता है तो ये चोथे point को चेटा point जो है वो proof करेगा अब ये पांचवा point पहले पढ़नो cathode rays possess kinetic energy cathode ray के पास kinetic energy होती है kinetic energy का formula physics में आपने पढ़ा is equal to half mv square हर वो चीज जिसका वजन हो और जो move कर रहे हो kinetic energy होगी जकीनन अभी हमने पढ़ा कि cathode rays material particle है उनका mass second and कुछ दो कुछ होगा electrons का mass होता है 9.11 multiply by 10 to the power minus 31 kg तो ये mass होता है electron का और velocity भी है चोगे move भी कर रहे है अब mass velocity दोनों है तो उसका मतब ये kinetic energy भी possess करेगी उसके पास energy होग kinetic energy अब कैसे पता के mass इसका है ये छटे point पर हम बात करते हैं cathode race can exert exert मतब तो लगाना cathode race लगा सकती है mechanical pressure mechanical pressure दबाव लगा सकती है that's why they can rotate a light pedal wheel जिस वजह से हलके pedal wheel को घुमा सकती है pedal wheel किसे कहते है pedal wheel मतलब जैसे कि आपने देखा होगा कि कागस की जो है वो हम बनाते है न वो fan type के जो बना रहोते हैं उसको pedal wheel कहते है इस तरह का बना वह तहले देखा होगा आपने चलो मैं इस तरह से बना देता हूँ ठीक इस तरह से कागस की पंखडी जो है न वो जो घुमता है हवा चलती है तो घुमना शुरू हो जाता है इस रवा और रिक्षा में आगे लगा ओता है जब रिक्ष्ष तीजगी में जा रहां चलु कर देता हूँ तो पेडल वील ये पिन वील उसको हम कहते है तो यह paddle wheel या pin wheel इसी वग घुमेगा जब समर कोछी जाकर टकराएगी force लगाएगी जैसे हवा, हवा पे भी material particle पर मुझे से मिले न हवा तो हवा जब जाकर टकराती है इस पर घुमना शुरू कर देता है paddle wheel फॉरन से देजिए अच्छा क्या torch light अगर मारेंगे तो क्या घुमना शुरू कर देगा क्योंकि torch light से जो रोश्णी निकल रेस निकल उनका कोई mass नहीं है जिसकी वजह से वह mechanical pressure exert नहीं कर सकते हैं वह दबाओ नहीं लगा सकते हैं pinwheel के उपर लेकिन यही pinwheel अगर तुम क्या कर लो cathode ray tube के बीच में लाकर रख दो तो क्या होगा यह pinwheel घुमना शुरू हो जाएगा और rotate करना शुरू कर देगा इससे क्या थाबित होता है कि यह जो cathode ray से mechanical pressure लगा सकती है कुवद फोर्स लगा सकती है और इसी वजह से क्या कहते हैं कि इनका कोई नहीं को मास होता है बदन होता है जिससे हवा है या फिर हर वो पार्टिकल जिसका बदन होता है वह यह mechanical pressure लगाता है तो यह cathode ray मेकनिकल प्रेशर वजन होता है इसलिए कहा गया कि है मिट्रियल पार्टिकल एलेक्ट्रॉन पर मुझतमिल है जिनका खास एक वजन है ठीक है नाइन पॉर्ट वान वान मुल्टिपलाइब टेंडू थी पावर माइनस थाटी वन केजी जैट इस दा मास ऑफ एलेक्ट्रॉन सुना होगा आपने एक्स रे सेम एक्स मतलब होता है अंटन एक्सरे मतलब होता है अन्गेर अनजाण शुलाए जाम तो तो क्या होगा इसके अंदर से कुछ रेज निकलने शुरू हो जाएंगे Highly Penetrating Radiations ये ऐसे रेज निकलते थे इसके अंदर से जो के इनसान के गोश्ट से भी पास हो जाते हैं प्लास्टिक से भी पेपर से भी ग्लास से भी पास हो जाते हैं सिर्फ इनसानी हड़ी Bone हड़ीों से पास नहीं हो जाते हैं हड़ीों से रुख जाते हैं बाकि सबसे पास हो जाते हैं इनको हम कहते हैं X-ray और X-ray करवाते भी हैं मुक्तरिफ लबारटरी वे गारा के अंदर जब हड़ी फ्रेक्चर हो जाए तो उसको चेक कर रहे हैं कि ले X-ray करवार होते हैं तो ये X-ray निकलता कहां से ये X-ray कब निकलते हैं जब कैथोड रेस किसी मेंटल पीस स्ट्राइक करते हैं अगर आपने के भी X-ray मशीन देखे होगी तो वो बस वो मेंशने मशीन पर बस हाथ रख दिया वो बटन दवाया उन्होंने तो कोई बटन आवाज आई बीप की और फिर हाथ अटालो बई तो वो थोड़े दिरे के बाद आपको ब्लेक कलर का पेच पिला कर दे देंगे अब आप तो नहीं जानते हैं अंदर क्या चल रहा है अटसी बात है चुके यहां आप मंदन नहीं जानता लेकिन अज़ा साइंस टूस्टेंट हमें पता होना चाहिए कि उसके जो मशीन है मशीन के अंदर उसने डिस्टार्ज टूब लगाया बै और इस्टार्ज टूब में से कैथो ट्रेस जाकर टकरा रही किस से? किसी मैटल पीस से और मैटल पीस से Jed टकरा रही तो वो X-ray नकल रहा है वो X-ray गुजार रहा किस से आपके हाथ से गुजार रहा है और अपके हाथ के पीछे उसे लगा दिया एक photographic plate एक photographic plate लगी भी होती है photographic plate किसे कहते हैं एक ऐसे plate एक ऐसी sheet plastic जैसी होती है न सलूलोस की बनी भी एक ऐसी sheet होती है कि जहां जहां पर x-ray जाकर तकराते हैं वहां वहां पर वो black कर देता है और जहां पर नहीं टकराते हैं वहां पर वो white छोड़ देता है इसलेकर मैं हाथ अपना रखूँ और पीछे अगर मैं लगा दूँ क्या कोई photographic plate और जब मैं यहां से x-ray मारूँ तो क्या होगा जहां जहां पर मेरे हाथ पे गोश्ट है वहां वहां से x-ray पास करके पीछे काला रंग छोड़ देगा और जहां जहां पर हड़ी है वह वहां पर वहां पर क्या होगा वाइट छोड़ देगा जब मैं हाथ अटाऊंगो तो पीछे एक white color की एक चीज़ आ जाएगी इसको देखेंगे तो हड़ी पर white पेट ऑगा गोश्ट पर पाला काला वगा देखाए आपने तो वही एक्स रे होता है जिसको उन कहते है लेकिन एक्सरे क्या है इसमें ऐसा क्या है कि गोश्ट से भी पार कर जा रहा है यह जजशे थॉंसन नहीं बता पाएं उनके दौर म के दिया वा नाम तो इसको X-ray लेकिन उसके कुछ सालों के बाद इसकी सारी property discover हो गई एक scientist से row engine आगे पढ़ेंगे next class में row engine तो इसके सारी property discover कर दी तो X-ray का नाम change करके X-ray से row engine days रख दिया गया लेकिन लोगों की जबान पर X-ray इतना जादा चड़ चुका था ना कि लोगों ने इस नए नाम को accept नहीं किया या वो नया नाम मकबूल नहीं हो पाया तो क्या हुआ वो X-ray का जो X-ray ही रह गया आज भी आप जाते हो ना डॉक्टर के पास वो बोलते हैं X-ray कर वालो बड़ा बड़ा लिकाओ था X-ray लबारटरी जबकि X-ray गलत नाम है कोई अन्नोन नहीं है सारे राज़ फास हो चुके X-ray के बारे में साइंस ने सब बता दिया लेकिन आज भी हम इसको X-ray बोलते है जै यह थॉम्संग जो यह नाम है अन्नोन रेस अन्जान चुआएं लेकिन अन्जान अब नहीं है वो अब साइंस बहुत कुछ जानती उसके बारे में अब तो इल्टरा साउन अमराई और पते नहीं कितनी और चीज़ हमने इजाद कर लिए X-ray तो कोई बहुत पुराने जमाने की चीज़ हो गई है अब जो इतने latest technology आगे है ना देखा होगा आपने lab के अंदर MRI और सब कुछ अब बता देते हैं यह 2Z body के अंदर की हर चीज़ के बारे में तो जब cathode race metal piece से strike करते हैं तो X-ray eject होता है बास सम्झा गई तो X-ray जो है unknown race को कहते है जो के मुखतले चीज़ों से पार कर जाती है Now the charge to mass ratio या E by M ratio जो को हम कहते है cathode race का सेम होता है हर gas के लिए charge to mass ratio मतब E upon M ratio E होता है charge of electron M होता है mass charge to mass ratio cathode ray का हर gas के लिए सेम होता है अब E by M से मुराद क्या हो गया that is charge upon mass charge को mass से divide कर दो तो electron का charge होता है 1.6 multiply by 10 की power minus 19 coulomb और mass होता है 9.1 मार उपर लिखा है मैंने red color से minus into 10 की power minus 31 kg इसको तुम divide करो है घर जाकर कोई ना कोई coulomb per kilogram कोई value आ जाएगी अब जो भी value उसके अंदर आएगी वो value के लाती है E by M ratio of electron आप इसके अंदर कोई भी gas फिल कर दो hydrogen डाल दो oxygen डाल दो nitrogen डाल दो fluorine डाल दो chlorine डाल दो carbon dioxide डाल दो methane डाल दो sulfur dioxide gas डाल दो कोई भी gas इसके अंदर तुम डाल दो E by M ratio अमेशा सेम निकलेगा क्यों? चुकि जब gases को high voltage पर जब हम उसको current पास करेंगे तो ionization उने पर बाहर क्या चीज़ निकलेगी उसकी? electrons निकलेंगे है ना भी? तो electron निकलेंगे और electron तो सबके electron का charge और mass से मी होता है अब चाहिए कोई भी gas डाल दो इसलिए हम कहते है charge to mass ratio E upon M ratio हर gas के लिए से माइगा आप चाहिए को भी gas इसके इसके इंदर फिल कर दो चुकि आइज करने पर बाहर से electron ही निकलने electrons का mass और chart constant value है जो सको डिवाइड करके same value आईगे मिशा बहस अन्मारी है so this is all about the properties of cathode rays चो आज 8 properties है अच्छा मैं अब से इक सवाल करता हूँ recorded lecture के इंदर ही question करता हो देखते है कौन जवाब दे सकता है इसका कि electron तो discover होगी ऐस process से discharge tube के W कुरुक निसको discover कर लिया लेकिन W कुरुक proton को discover नहीं कर पाए इसे अगर्चे मैं जो लगता है कि proton भी डिसकवर हो जाना चाहिए था क्यों तो क्यों discover नहीं हो सका प्रोटॉन इसे प्रोटॉन क्यों नहीं डिसकवर हो डिस्टाज चूप से जब चुके hydrogen के अंदर तो electron proton दोनों थे ना अब electron लेकर निकल के यहां किया है तो प्रोटॉन को भी निकल किस तरफ आना चाहिए था मास नहीं बिलकुल मास होता है प्रोटॉन का मेटेरियल पार्टिकल तुम बोलो पॉजटिव तो नेगटिव के तरफ जाना चाहिए ना पॉजटिव बताओं यह क्यों कि हम दिसकॉवरिय और अलग पढ़ते हैं डिसकॉवरिय और अलग पढ़ते हैं इस आती बारे में वज़े वजए वजए दा the difference between the masses and sizes of electron and proton एक proton जो है वो 1836 electron के बरावर होता है 1836 electron के बरावर होता है समझ लो इस तरह कि अगर अगर जो है वो electronic चूटी है अगर electronic चूटी है तो हाती जो है वो अग प्रोटान है ये size है अगर ये size अगर electron का है तो ये size होता है proton का ये electron और यह proton का size है, अगर हम relate करना चाहें तो electron चुके size में छोटा होता है, size में छोटा होने की वज़ाव से वो thin metal foil से pass कर जाता है, चुले काम करता है मैं 9th point भी यहाँ पर डाल लेता हूँ ताकि अब आपको clear हो जाए कि they can pass throw a thin metal foil कि cathode rays यतने छोटे size के होते हैं, electron इतना छोटा होता है, कि वो thin metal foil से पतली से पतली से pass हो जाता है, पास होकर back side पे glow हो जाता है, लेकिन चुके protons का size बड़ा होता है, तो वो इससे पार नहीं हो पाता और वो यहीं पर रुख जाता है, इसलिए back side में यहाँ पर glow नहीं होता, तो अकिर कोई आपसे पूचे है कि डबलू कुरुक साब proton discover करने में क्यों नाकाम रहे, तो वज़ाए यही है कि proton का size जादा था, जिसकी वज़ाए से वो pass नहीं हो पाया, और वो zinc sulfide पे टकरा कर glow नहीं कर पाया, इसलिए उनको लगा कि item के अंदर सुरीफ है कि negative charge के रियर पार्टिकल होता है, के लिए रबास समय आईए अब, सबको समय आगे